नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब, तो स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल, आपकी एक बात में जहां पे मैं आपको अपने देश की, विदेश की, प्रदेश की नई-नई जानकारी और अन्य ज्यानवर्धक जानकारियों और विचारों को आपके साथ साजा करूंगा आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी प्राप्त हो सके, इसके लिए वीडियो को आखरी तक अवश्य देखें और यदि हमारी वीडियो आपको पसंद आए हमें अपने कमेंट करें और हमारा उत्साह बढ़ाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो आईए शुरू करते हैं, बाबा नीम करोली एक चमतकारिक बाबा थे, उनके भक्त उन्हें हनुमान जी का अफ्तार मानते हैं, वे एक सीधे सादे सरल व्यक्ती थे, उनके संबंध में कई तरह के चमतकारिक किस से बताय जाते हैं, आओ जानते हैं बाबा नीम करोली जी उन्हें ग्यान की प्राफ्ती हो गई थी। उनके पिता का नाम श्री दुर्गा प्रसाद शर्मा था। 11 वर्ष की उन्हें बाबा का विवाह हो गया था। नमबर दो, सन 1958 में बाबा ने अपने घर को त्याग दिया और पूरे उत्तर भारत में साध्यों की भाथी विचरंग करने लगे थे। उस दौरान में लक्षमन दास खांडी वाले बाबा और तिकोनिया वाले बाबा सहित्वे कई नामों से जाने जाते थे। खुजरात के व बाबा को अगले स्टेशन नीट करोली में ट्रेन से उतार दिया गया। बाबा थोगी दूर पर ही अपना चिप्ता धर्ती में गार कर बैठ गये। ऑफिशल्ज ने ट्रेन को चलाने का ओडर दिया और गार ने ट्रेन को हरी धंडी दिखाई, परंतु ट्रेन एक इंच भी अपनी जगह से नहीं हिली। बहुत प्रयास करने के बाद भी जब ट्रेन नहीं चली तो लोकल मजिस्ट्रेट जो बाबा को जानता था उसने ओफिशल्ज को बाबा से माफी मांगने और उन्हें सम्मान पूर्वक अंदर लाने को कहा। ट्रेन में सवार अन्य लोगों ने से सैकडो चमतकार के किस्से है। यहां बाबा का समाधी स्थल्ब भी है। यहां बाबा नीब करोली की भी एक भवय मूर्ती स्थापित की गई है। यहां हनुमानजी की मूर्ती भी है। नमब 6. नीन करोली बाबा के भक्तों में एपल के मालिक स्टीव जॉब्स, पेस्बुट के मालिक मार्क जुकवक और हॉलिवूड एक्षिस जूलिया रॉबर्स का नाम लिया जाता है। कहा जाता है कि इस धाम की यात्रा करके उनका जीवन बदल गया। नमब 7. हर वर्ष 15 जून को देवभूमी कैची धाम में मेले का आयोजन होता है और यहां पर देश विदेश से बाबा नीथ करोली के भक्त आते हैं। इस धाम में बाबा नीथ करोली को भगवान हनुमान का अफ्तार माना जाता है। देश विदेश से हजारों भक्त यहां हनुमान जी का आशीरवाद लेने आते हैं। बाबा के भक्तों ने इस थान पर हनुमान का भव्य मंदिर बनवाया। यहां लक्भक 6 देवी देटाओं के मंदिर हैं। इन में हनुमान जी का भी मंदिर एग है। बाबा नीथ करोली हनुमान जी के परम भख के और उन्होंने देश भर में हनुमान जी के कई मंदिर बनवाये जिन में से कई काफी प्रसित हैं। जैसे कि लखनव के बड़े हनुमान ची का मंदिर, लखनव वासियों के लिए इस मंदिर की विशेश मान्यता है। नमब आच, रिचर्ड एलपट रामदास ने नीव करोली बाबा के चमककारों पर मिरेकल ओफ लव नामक एक किताब लिखी इसी में गुलेट प्रूप कंबल नाम से एक खटना का जिख है। बाबा हमेशा कंबल ही ओड़ा करते थे। आज भी लोग जब उनके मंदिर जाते हैं तो उन्हें कंबल भेट करते हैं। नमब नौ, बाबा नीव करोली महाराज के दो पुत्र और एक पुत्री है। जेश्ट पुत्र अनेक सिंध अपने परिवार के साथ भोपाल में रहते हैं, जबकि कनिश्ट पुत्र धर्म नारायन शर्मा वन विभाग में रेंडर के पतपर रहे थे। खालगी में उनका निधन हो गया था। नमबर दस उन्होंने अपने शरीर का त्याग 11 सितंबर सन 1973 को व्रिंदावन में किया था। तो मित्रों कैसा लगा आज का ये हमारा वीडियो कमेंट करके जरूर बताएगा। तो मिलता हूँ आपसे अपने नए वीडियो में एक नए विशय की नई जानकारी के साथ। तब तक इंतजाज किजिए और नए नए वीडियो की अप्डेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। नमस्कार